ABPS NEWS.
नमस्कार, आप देख रहे हैं ABPS NEWS. मैं शिल्पी त्रिपाठी एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ हमारे खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में। आज हमारे साथ हैं दिबियापुर से भाजपा विधायक लाखन सिंह राजपूत जी, जो अपने क्षेत्र से पहली बार विधायक हैं और ग्यारह हज़ार पाँच सौ पैंसठ वोटों से जीते हैं। आइए उनसे बात करते हैं ग्राम पंचायत के बारे में। विधायक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम।
धन्यवाद धन्यवाद। बताएं।
विधायक जी, अब आपको ऐसा नहीं लगता है कि हम भारत में दो दो भारत हो गए हैं, एक शहरी नाम का और एक ग्रामीण नाम का? क्योंकि जो सरकारें जो भी बनती हैं वो सिर्फ शहर की तरफ ही ध्यान देती हैं, गांव की तरफ कोई ध्यान नहीं देता है। इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, ऐसा नहीं है। भारत तो अखंड भारत है और एक ही भारत है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र में भी है और उत्तर प्रदेश में भी है। दोनों सरकारों की प्राथमिकता शहर और गांव को विकसित करने की है। सबका साथ सबका विकास, इस नारे के साथ दोनों सरकारें बनी हैं और अपना उसी एजेंडे के अनुसार काम कर रही हैं। शहर का भी विकास करना है और गांव का भी विकास करना है। अखंड भारत है, शहर का भारत अलग और गांव का भारत अलग नहीं है, दोनों ही एक समान है। दोनों को प्राथमिकता के आधार पर विकसित करना है।
विधायक जी, जो ये माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की जो गोरखपुर से हार हुई है, इसके बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, ऐसा है, हार जीत तो राजनीति का खेल है, कभी हारना कभी जीतना, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी वहाँ कमज़ोर हुई है और भविष्य में जो 2019 का चुनाव होने वाला है उसमें भारतीय जनता पार्टी ही प्रचंड बहुमत से आएगी और सरकार अपनी नीतियों रीतियों के आधार पर काम कर रही है। कहीं भी भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी से नाराज़ नहीं है। आप लोग ये सोच सकते हैं कि कार्यकर्ता की नाराज़गी की वजह से वहाँ पर हार हुई है। वहाँ की परिस्थितियाँ और जाति समीकरण के आधार पर दोनों नहीं बल्कि तीनों दल, कांग्रेस, बसपा और समाजवादी पार्टी, तीनों जो एक दूसरे के घोर विरोधी हैं। 95 में बहन मायावती जी की घटना किसी को भूल नहीं सकती है और उस आधार पर ये भाजपा को हराने के लिए तीनों इकट्ठे हुए हैं। ये अच्छा भारतीय जनता पार्टी के लिए ये घटना जो हुई है वो वास्तव में सबक सिखाने की है और इस पर पूर्णतया सुधार करके भारतीय जनता पार्टी 2019 में पूर्ण बहुमत से भारत सरकार बनाएगी।
विधायक जी, जिस गांव से माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी पांच बार सांसद रह चुके हैं, उस गांव में बहुत सारी ऐसी मूलभूत सुविधाएं जो नहीं पहुंच पा रही हैं, इसका क्या कारण है?
नहीं, मूलभूत सुविधाएं तो सभी जगह पहुंच पा रही हैं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का लक्ष्य ही है गांव और नगर को विकसित करना। तो उस आधार पर जो हमारा बजट आया है, चार लाख अट्ठाईस हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ बावन लाख का बजट दिया है, जो पूर्व से ग्यारह पॉइंट फाइव परसेंट अधिक है और इस बजट को धरातल पर ले जाना ये भारतीय जनता पार्टी की प्राथमिकता होगी। और ये बजट अभी आपने देखा कि पूर्व सरकारों के द्वारा जो भययुक्त वातावरण किया गया था, वो सीधा प्रमाण आपको मिलता है जो 21 और 22 फरवरी को यहाँ इन्वेस्टर समिट समिट का आयोजन हुआ था। वो इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण है कि उत्तर प्रदेश भय मुक्त हो गया है, तभी ये निवेशक उत्तर प्रदेश में भारी निवेश करने के लिए तैयार हैं और उनका स्वागत किया है, जिससे उत्तर प्रदेश की तस्वीर और तकदीर दोनों बदलेगी।
हम विधायक जी ये पूछ रहे हैं कि जो वहाँ की जो सुविधाओं की बात कर रहे हैं कि जहाँ से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी पाँच बार सांसद रह चुके हैं, उस गांव की जब हालत ऐसी है तो अदर गांव की जो हालत है उसके बारे में क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, विकास की हालत वहाँ ख़राब नहीं है। जहाँ पर पाँच पाँच बार माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी सांसद हुए हैं, वहाँ विकसित होने के कारण ही उनको वोट दिया है, पहले वोट दिया है। लेकिन कुछ परिस्थितियाँ इस प्रकार की रहीं जिसमें तीनों दल, कांग्रेस, बसपा और सपा, तीनों दल ने मिलकर भाजपा के विरोध में चुनाव लड़ा और कुछ जाति समीकरण इस प्रकार के हो जाने से इस प्रकार के परिणाम आए हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है, ये उपचुनाव है, आगे जो जनरल चुनाव होते हैं उनमें परिस्थितियां अलग होती हैं और भारतीय जनता पार्टी अपने विकास और रीत नीति के आधार पर भारत सरकार बनाने के लिए पूर्णतया सक्षम है और बनाएगी।
लेकिन विधायक जी, सर्वे के बाद ये पता चला है कि वहाँ के जो स्कूल हैं वहाँ पे वहाँ के कई बच्चों के पास अभी भी ड्रेस नहीं है और बच्चे ज़मीन पर बैठकर पढ़ाई करते हैं। उस जो स्कूल है उसमें पंखा और बल्ब तो लगा हुआ है लेकिन बिजली तीन साल से नहीं है। वहाँ के लोग, वहाँ के जो वर्कर हैं, जो वहाँ के कर्मचारी हैं, उन्होंने एप्लीकेशन बहुत बार लिखी लेकिन सरकार उस पर कोई ध्यान नहीं दे रही। वहाँ के जो शिक्षक हैं वो पढ़ाने नहीं आते हैं। उसमें ये सर्वे के बाद ये भी पता चला कि उस स्कूल में सात टीचर पढ़ाते हैं लेकिन पढ़ाने सिर्फ एक ही आता है। अगर सरकार को उन स्कूलों की टीचर से और काम लेने हैं तो सरकार उसमें स्कूलों में टीचर रखती क्यों है फिर? अगर ऐसे में ब, जो बच्चों का भविष्य है वो किधर जाएगा, क्या होगा उनके भविष्य का?
उसके बारे में जैसे विद्युत की आपने बात कही, हमारे ऊर्जा मंत्री ने शहर और मुख्यालय और गांव में बिजली का जो डिस्ट्रीब्यूशन किया है 24 घंटे, 20 घंटे और 18 घंटे का, और जो ट्रांसफार्मर जिनकी क्षमता कम थी उनको उनकी क्षमता में वृद्धि करके विद्युत का डिस्ट्रीब्यूशन अधिक से अधिक किया है। ये पहली बार हो रहा है। पूर्व सरकारों में ऐसा नहीं था। पूर्व सरकारों में वीआईपी कल्चर लागू था, चार जिलों में बत्ती मिलती थी, शेष जिलों में बत्ती नहीं मिलती थी। तो ये बिजली के बारे में पर डे जब विधानसभा सदन चलता है उसमें यही विपक्षी द्वारा सवाल पूछा जाता है तो उसमें यही आता है कि 18 घंटे, 20 घंटे, 24 घंटे विद्युतीकरण हो रहा है, नगर का और शहर का और मुख्यालयों का अलग अलग हो रहा है। तो बिजली के बारे में अगर कोई कहता है इतना उत्पादन बढ़ा, दूसरा ट्रांसफार्मरों की क्षमता बढ़ी जिससे नगर और गांव तक विद्युतीकरण हो सके, और जो किसानों के लिए ट्यूबवेल आज जो बिजली के कारण उनकी सिंचाई अच्छी से अच्छी हो रही है, उसका भी उत्पादन बढ़ा है। किसानों के लिए विशेष चिंता की गई है और किसानों की कृषि के माध्यम से बजट को भी उसमें सबसे अधिक दिया गया है, कृषि के कृषि के बजट को। और उसमें यही लक्ष्य रखा उत्तर प्रदेश सरकार का और केंद्रीय सरकार का कि किसानों की आमदनी को दोगुना करना है। तो मैं समझता हूं कि इससे कोई क्षेत्र बाकी नहीं है कि वहां पर फैसिलिटीज नहीं है। रही बात टीचर्स की, तो हमारी सरकार ने बायोमेट्रिक सिस्टम कर दिया है और बायोमेट्रिक सिस्टम से उसकी टीचर्स की उपस्थिति सुनिश्चित होगी। जो टीचर्स विद्यालय में उपस्थित नहीं होंगे उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने का निर्णय उत्तर प्रदेश सरकार ने लिया है। इसलिए विद्यालय हो और विद्यालय में मैं समझता हूं कि इतना बजट दिया गया है कि ड्रेस, बस्ता और जूते और मोजे, जो पूर्व सरकारों ने ड्रेस दी थी वो एक खाकी ड्रेस थी जिससे छात्रों में हीन भावना पैदा हुई और पढ़ने में उनका कम प्रखर बुद्धि कम रही उनकी। और अब सीबीएसई बोर्ड को लागू करने का उत्तर प्रदेश सरकार ने निर्णय लिया है। प्रत्येक ब्लॉक में पांच विद्यालय अंग्रेजी माध्यम से चयनित किए हैं और स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत प्रत्येक गांव में शौचालय देने का काम किया है। शौच से मुक्त, खुले में शौच से मुक्त करने का उत्तर प्रदेश सरकार और भारत सरकार दोनों का निर्णय है और वो काम बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है। और कृषि के बारे में धान का और गेहूं का मूल्य निर्धारण किया है, उसमें सीधे आरटीजीएस के माध्यम से उन किसानों के खातों में सीधा पैसा पहुंचता है। जो दलाली और बिचौलियों का काम बीच में था वो उत्तर प्रदेश सरकार ने ख़त्म कर दिया है। इसलिए किसानों की 2022 तक दोगुनी आमदनी करने का जो निर्णय लिया है वो पूर्णतया सफल होगा और उसी पर उत्तर प्रदेश सरकार और भारत सरकार दोनों काम कर रही हैं। कृषि विज्ञान केंद्र खोले गए हैं, मृदा परीक्षण कराया जा रहा है, प्रत्येक किसान को मृदा कार्ड दिया जा रहा है कि उसके खेत में कौन सी उर्वरक जानी चाहिए और कितनी मात्रा में जानी चाहिए। अक्सर किसान करते थे कि एक किसान ने एक बोरी यूरिया डाली तो दूसरे किसान ने दो बोरी यूरिया डाली, जिससे फसल में नुकसान होता था। अब वो चीज़ नहीं रही, इसीलिए किसान की मृदा परीक्षण कार्ड इशू किया गया है। उस आधार पर किसानों की आमदनी को दुगना किया जाएगा और उनके उत्पादन मूल्य का जो निर्धारित गवर्नमेंट ने किया है वो उनका सीधा उनके खातों में भेजा जाएगा। कहीं बिचौलियों का काम और बेईमानी का काम सब खत्म हो गया है।
विधायक जी, जब प्रधानमंत्री योगी सॉरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सरकार बनने के टाइम पर उन्होंने ये कहा था कि अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन तो कहाँ है? अच्छे दिन, अच्छे दिन नहीं दिखाई दे रहे हैं।
अच्छे दिन की परिभाषा क्या है? अच्छे दिन की परिभाषा तो यही है कि माताएं बहनें जो बाजार जाती थी वो सुरक्षित घर आ जाएं, उनके साथ कोई अन्याय ना हो। इसके लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने एंटी रोमियो टास्क फोर्स गठित किया है, जो जो हमारी बहनें के साथ अत्याचार और अपहरण या बलात्कार जैसी घटनाएं होती थी,
तो अब ये अब इन घटनाओं पर रोक लग गई है।
इन घटनाओं के लिए कंट्रोल करने के लिए पूरी सरकार कटिबद्ध है और प्रतिबद्ध है कि वो किसी भी प्रकार से इनमें कमी आई, छः परसेंट की कमी आई है बलात्कार में और अन्य अपराधों में भी बहुत भारी कमी पहले से आई है।
बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी आपका। तो ये तो थे दिबियापुर से भाजपा विधायक लाखन सिंह राजपूत जी, जिन्होंने हमारे सवालों के जवाब बहुत ही सूझबूझ के साथ दिए हैं। और आगे भी हम आपको अन्य जनप्रतिनिधियों से आपकी मुलाकात करवाते रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए हमारा खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में रात आठ बजे। और शिल्पी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।